हरे कृष्णा। तो आ गई है varuthini ekadashi. तो ये ekadashi बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसे भक्त लोग चार मई को मना रहे हैं। भविष्योत्तर पुराण में श्री कृष्ण महाराज युधिष्ठिर के मध्य संवाद में वैशाख मास के कृष्ण पक्ष में आने वाली varuthini ekadashi के महात्म का वर्णन आया है। कहते हैं कि एक बार युधिष्ठिर महाराज ने भगवान कृष्ण से पूछा कि हे वासुदेव, वैशाख महीने के कृष्ण पक्ष में आने वाली इस ekadashi की क्या महिमा है? तो भगवान कृष्ण ने उत्तर दिया, हे प्रिय राजन, इस ekadashi का पालन करने से इस जन्म और अगले जन्म में भी सौभाग्य प्राप्त होता है। इस ekadashi व्रत के प्रभाव से व्यक्ति सभी पापों से मुक्त होता है, साथ ही वास्तविक आनंद प्राप्त करते हुए भाग्यवान बनता है, जन्म मरण के चक्र से मुक्त हो जाता है, भगवान की भक्ति प्राप्त करता है। इस व्रत के पालन से बड़े बड़े भक्त मानधाता राजा को मुक्ति मिली। राजा धुंधुमार शिव जी के शाप से मुक्त हुए। varuthini ekadashi के व्रत से दस हजार वर्षों की तपस्या का फल प्राप्त होता है। सूर्य ग्रहण के समय कुरुक्षेत्र पर अगर कोई व्यक्ति चालीस किलो स्वर्ण का दान करे, उसको जो फल मिलेगा वो केवल इस व्रत के फल से मिल जाता है। शास्त्रों में कई प्रकार के दानों का वर्णन है। भविष्योत्तर पुराण में कहा गया है कि ekadashi शुद्ध जीवन प्रदान करती है और पापों का नाश करती है। अश्वदान यानी घोड़े के दान से भी श्रेष्ठ है हाथी का दान, गजदान। गजदान से भी श्रेष्ठ है भूमिदान, भूमिदान से श्रेष्ठ है तिलदान, तिलदान से भी श्रेष्ठ है स्वर्णदान, स्वर्ण के दान यानी सोने के दान से भी अधिक श्रेष्ठ है अन्नदान। अन्नदान और कन्यादान, इन दोनों दान को बराबर बताया गया है। और इन अन्नदान और कन्यादान से ऊपर है विद्यादान। सो जो भी व्यक्ति विद्या का दान यानी ग्रंथों का दान करता है ekadashi पर, वो बड़ी महिमा है। और दूसरों को इस हरि कथा का ज्ञान देना, ये भी ज्ञान दान, विद्या दान कहलाता है, जो कि अनेक दानों से कहीं बड़ा है। गोपियों ने भगवान श्री कृष्ण की कथा सुनाने वालों को कहा है, आपसे बड़ा ना तो कोई दानी हुआ है ना तो कोई होगा। भूरी दा जनहा कहकर गोपी गीत में गोपियों ने उच्चारण किया है। इस ekadashi के व्रत से सभी प्रकार के पापों का नाश होता है और कहते हैं एक हजार गायों को दान देने का फल भी इस ekadashi व्रत से मिल जाता है। इस ekadashi की बड़ी महिमा है। जैव धर्म में श्रील भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं, वैष्णव और स्मार्तों में थोड़ा सा फर्क है। स्मार्त ब्राह्मण जो है वो ekadashi का व्रत पाप को नष्ट करने के लिए करते हैं, लेकिन जो भक्त हैं वो ekadashi का व्रत भगवान कृष्ण की भक्ति के प्रति प्रीति, प्रेम बढ़ाने के लिए करते हैं। जैसा कि गर्ग संहिता में भी गर्गाचार्य ऋषि ने एक वाक्य कहा है, श्रीमती राधा रानी गोपियों से कहती हैं, श्री कृष्णस्य प्रसादार्थे कुरुते एकादशी व्रतम तेन वश्यो हरि साक्षात भविष्यति न संशयम। श्री कृष्ण से प्रसाद अर्थे, भगवान श्री कृष्ण का प्रसाद, कृपा का प्रसाद पाने के लिए क्या करो गोपियों, राधा रानी कहती हैं कुरुते एकादशी व्रतम, तुम्हें एकादशी का व्रत करना चाहिए। तेनो वश्य हरि साक्षात, तुम्हारे वश में साक्षात हरि भगवान हो जाएंगे। भविष्यति न संशय, भविष्य में इसमें कोई संशय नहीं है। तो इस प्रकार इस एकादशी को भक्ति प्रेम प्रीति बढ़ाने के लिए करिए और आनंद से हरि कथा का दान दूसरों को करिए, ग्रंथ पढ़िए, माला जप करिए और जितना हो सके अन्न से दूर रहिए। फलाहार को कर सकते हैं। और कई बार लोग पूछते हैं कितना फलाहार करें, एक बार आप कई बार भी ले सकते हैं, आप दवाइयाँ भी ले सकते हैं, मेडिसिन भी ले सकते हैं, परंतु अन्न नहीं ले सकते हैं। जल ले सकते हैं, दूध ले सकते हैं, फलाहार ले सकते हैं, है ना। और आजकल तो फलाहार में कई प्रकार की वैरायटी के लोग प्रसाद बना लेते हैं, वो सब बना सकते हैं, परंतु अन्न ग्रहण नहीं करना है। हरे कृष्णा।